Friends, good morning, welcome to AD Star classes. आज है 2 अगस्त 2020 और 2 अगस्त 2020 से जितने भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही मैं आपको हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो आप हमारा वीडियो पूरा और एंड तक ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, आप उस क्वेश्चन के जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही क्वेश्चन से जुड़ी जितनी भी जानकारी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए, ताकि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए। आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और साथ ही हमारे channel AD Star Classes को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में ग्रीन एजी परियोजना का शुभारंभ किया गया है? अभी हाल ही में मिजोरम में ग्रीन एजी परियोजना का शुभारंभ किया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, मिजोरम। ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी यानी जीईएफ द्वारा वित्त पोषित ग्रीन एजी परियोजना की शुरुआत मिजोरम राज्य में की गई है, जिसका उद्देश्य देश की खाद्य सुरक्षा और किसानों की आय से समझौता किए बिना भारतीय कृषि के एक अस्थायी परिवर्तन को उत्प्रेरित करना है। इसके अलावा ये अन्य चार राज्य मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा और उत्तराखंड में भी जल्द ही शुरू की जाएगी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय को सक्षम आईटी योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजना के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्रदान किया गया है? अभी हाल ही में जनजातीय कार्य मंत्रालय को सक्षम आईटी योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजना के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड जनजातीय मंत्रालय को अभी हाल ही में दिया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, जनजातीय मंत्रालय। स्कॉच गोल्ड अवार्ड आदिवासी मामलों के मंत्रालय यानी एमओटीए को सक्षम आईटी योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजना के लिए प्रदान किया गया है। ये प्रोजेक्ट डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करने, साथ ही में पारदर्शिता लाने के साथ साथ सेवाओं के वितरण को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत सरकार की अटूट प्रतिबद्धता की दिशा में एक कदम है। छियासठवीं स्कॉच 2020 प्रतियोगिता India respond to Covid through digital governance नाम से आयोजित की गई थी। आपको ये नाम याद रखना है, यानी 2020 में जो ये स्कॉच गोल्ड अवार्ड ये प्रदान किया गया और इसका जो आयोजन हुआ उसका नाम रखा गया था India response to Covid through digital governance. ये नाम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जनजातीय मामलों के मंत्रालय एमओटीए ने डिजिटल इंडिया और ई गवर्नेंस यानी इलेक्ट्रिक गवर्नेंस 2020 प्रतियोगिता में भाग लिया था। अब बात आई है जनजातीय मंत्रालय की, तो वर्तमान समय में केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। अगला क्वेश्चन है, किस स्पेस एजेंसी ने यूएलए के साथ मिलकर Mars 2020 Perseverance rover mission launch किया है? अभी हाल ही में नासा ने यूएलए के साथ मिलकर मार्च 2020 परसिवरेंस रोवर मिशन लॉन्च किया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, नासा। नासा यानी national aeronautics and space administration ने यूएलए यानी यूनाइटेड यूनाइटेड लॉन्च अलायंस, जिसे हम कहते हैं यूनाइटेड लॉन्च संधि, एटलस वी रॉकेट के साथ मिलकर के March 2020 Perseverance rover mission launch किया है। अमेरिका के फ्लोरिडा में Cape Canaveral air force station पर स्पेस लॉन्च कॉम्प्लेक्स 41 से मार्च 2020 परसिवरेंस रोवर मिशन शुरू किया गया है और ये परसिवरेंस रोवर नासा के मंगल एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम का हिस्सा है, जो लाल ग्रह यानी रेड प्लैनेट के रोबोट एक्सप्लोरेशन का दीर्घकालिक प्रयास है। अब नासा की बात है तो नासा सबसे पहले इसका फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. इसकी स्थापना 1958 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में है और नासा के वर्तमान समय के प्रशासक यानी एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ली तेंग हुई का निधन हुआ है, वो किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो ली तेंग हुई ये ताइवान के पूर्व प्रेसिडेंट थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, ताइवान। ताइवान के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग हुई का निधन हो गया है। उन्होंने 1988 से 2000 तक ताइवान के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था और उन्हें ताइवान के लोकतंत्र का जनक भी माना जाता है। ताइवान इसके वर्तमान समय के प्रेसिडेंट हैं त्साई इंग वेन. अगला क्वेश्चन है, किस देश ने ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता की है? अभी हाल ही में रशिया ने ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता की, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, रूस यानी रशिया। रूस की अध्यक्षता में ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक का आयोजन किया गया है। फेडरेटिव रिपब्लिक ऑफ ब्राजील, रूसी संघ, भारत गणराज्य, पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना और दक्षिण अफ्रीका गणराज्य के पर्यावरण मंत्रियों ने वीडियो सम्मेलन के माध्यम से आयोजित बैठक में भाग लिया। बैठक ब्रिक्स वर्किंग ग्रुप की बैठक से पहले हुई थी। भारत 2021 में अगले बैठक की मेजबानी करेगा। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर ने ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। अब रसिया की बात है तो रसिया, इसकी कैपिटल मॉस्को है, इसकी करेंसी है रशियन रूबल यानी रूसी रूबल और रसिया यानी रूस के वर्तमान समय के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी नामक अभियान शुरू करने की घोषणा की है? अभी हाल ही में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने एक मास्क अनेक जिंदगी नामक एक अभियान एक अगस्त से शुरू करने की घोषणा की है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के अधिकांश जिलों में एक अगस्त से 15 अगस्त 2020 तक एक मास्क अनेक जिंदगी नामक एक जन जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। अब इसका उद्देश्य क्या है? तो इस एक मास्क अनेक जिंदगी नामक जन जागरूकता अभियान का मेन पर्पज ये है कि लोगों को कोविड नाइन्टीन महामारी के संक्रमण से बचने के उपाय को बताना, साथ ही लोगों को इस चीज़ के बारे में अवेयर करना कि कोविड नाइन्टीन एक बहुत बड़ी महामारी है और जैसे कि वर्तमान समय में इसे दुनिया भर के लगभग सभी देश इसकी चपेट में आ चुके हैं, तो इसके बारे में लोगों के प्रति जागरूकता पैदा करना और कोविड नाइन्टीन से बचने के उपाय को लोगों को बताना, तो ये इसका मेन पर्पज है। मध्य प्रदेश के वर्तमान समय के जो गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, इससे पहले मैं आपको बता दें, यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट ये बनता है कि लालजी टंडन जो इनसे पहले मध्य प्रदेश के गवर्नर थे, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है मध्य प्रदेश से, आपको याद रखना है। अब मध्य प्रदेश की बात है तो इसकी कैपिटल भोपाल है। इसके वर्तमान समय के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और अब वर्तमान समय की गवर्नर तो आनंदीबेन पटेल हैं, जो कि मध्य प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश यहाँ पे आपको याद रखना है रीवा एक जिला है मध्य प्रदेश का रीवा, जहाँ पे सफ़ेद शेर पाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो इंदौर शहर है ये भारत का सबसे स्वच्छ शहर है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, आशीष भाटिया को किस राज्य का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है? यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, इसे हिंदी में कहते हैं महानिदेशक। तो अभी हाल ही में आशीष भाटिया को गुजरात राज्य का नया डीजीपी अपॉइंट किया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, गुजरात। अहमदाबाद के पुलिस आयुक्त गुजरात पुलिस का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है, ये अहमदाबाद के पुलिस आयुक्त थे। और अब ये शिवानंद झा, जो कि इनसे पहले गुजरात के महानिदेशक थे, अब शिवानंद झा की जगह लेंगे, आपको याद रखना है आशीष भाटिया। और ये जो शिवानंद झा हैं 31 जुलाई 2020 को ये सेवानिवृत्ति हो चुके हैं। इसके अलावा सीआईडी क्राइम और रेल के डीजीपी भी रह चुके हैं झा, आपको ये आपको याद रखना है आशीष भाटिया जी। अगला क्वेश्चन है, किसे आइवरी कोस्ट का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? अभी हाल ही में हमीद वाकायको को आइवरी कोस्ट का नया प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, हमीद बाकायको। आइवरी कोस्ट के रक्षा मंत्री थे हमीद वाकायको और इन्हीं को अब देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। पूर्व प्रधानमंत्री आइवरी कोस्ट के जो इनका नाम है अमाडो गोन कॉलीबली, इनका अचानक निधन हो गया, जिसके बाद से हमीद बाकायोको देश के अंतरिम पीएम के रूप में सेवा कर रहे हैं। अब बात है आइवरी कोस्ट की, तो आइवरी कोस्ट इसकी कैपिटल है यामोसुक्रो और इसके वर्तमान समय के प्रेसिडेंट हैं अलासेन ओतारो। अगला क्वेश्चन है, किसने one stop knowledge portal MSME Saksham launch किया है? अभी हाल ही में सिडबी ने one stop knowledge portal MSME Saksham launch किया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, सिडबी। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी सिडबी ने ट्रांस यूनियन CIBIL के सहयोग से one stop knowledge portal launch किया। मंच को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों यानी MSMEs के लिए लॉन्च किया गया, जिसे इंग्लिश में कहते हैं micro small and medium enterprises. MSMEs के लिए MSME सक्षम एक व्यापक वित्तीय शिक्षा और ज्ञान का मंच है। साथ ही क्रेडिट दायित्वों के प्रबंधन में भी MSMEs की ये मदद करेगा। अब MSMEs की बात है, इसके अलावा सिडबी की बात है, तो MSMEs के वर्तमान समय के मंत्री हैं नितिन गडकरी, जबकि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी सिडबी के अध्यक्ष हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा। अगला क्वेश्चन है आर पावर। आर पावर का मतलब है रिलायंस पावर। आर पावर और GERA ने किस देश की बिजली परियोजना के लिए ऋण समझौता किया है? अभी हाल ही में रिलायंस पावर और GERA यानी जेरा ने बांग्लादेश की बिजली परियोजनाओं के लिए ऋण समझौता किया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, बांग्लादेश। रिलायंस पावर और जापानी ऊर्जा प्रमुख JERA ने बांग्लादेश में अपनी नई गैस आधारित थर्मल पावर उत्पादन परियोजना के लिए बैंकों की एक समूह के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हस्ताक्षरित समझौता बांग्लादेश के मेघना घाट में एक नई 745 मेगावाट प्राकृतिक गैस संयुक्त चक्र बिजली परियोजना के लिए लगभग 642 मिलियन डॉलर यानी लगभग चार हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का पूरा वित्त प्रदान करेगा। ये बांग्लादेश के बिजली क्षेत्र में एक परियोजना के लिए सबसे बड़ी फंडिंग टाई अप में से एक है। इस समझौते के साथ रिलायंस पावर और जेरा पूर्ण पैमाने पर निर्माण पर ध्यान केंद्रित करेंगी और 2022 में कॉमर्शियल ऑपरेशन को प्राप्त करने की दिशा में तेजी से काम करने का इन्होंने लक्ष्य भी रखा है। अब बात है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश इसकी कैपिटल है ढाका, इसकी करेंसी है टका, इसके वर्तमान समय के प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना और अब्दुल्ला हामिद, ये बांग्लादेश के वर्तमान समय के प्रेसिडेंट हैं। इसके अलावा आर पावर यानी रिलायंस पावर की बात हो तो रिलायंस पावर के वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं अनिल अंबानी। कल मैंने आपसे क्वेश्चन किया था हाल ही में किस मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है, क्वेश्चन था और क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए एमएचआरडी मंत्रालय। क्वेश्चन का लगभग सही बच्चों ने सही आंसर दिया। मैं आपसे एक बार फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता है आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे कि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। आगे बढ़ते हैं, आज का अपना क्वेश्चन देखते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया निजी सचिव यानी पर्सनल सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है? क्वेश्चन के चार ऑप्शन हैं, हार्दिक सतीश चंद्र शाह, पी के मिश्रा, सतीश अग्रवाल और पी के सिन्हा। एक बार मैं आपसे फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता है आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे आपका प्रॉपरली रिवीजन हो सके। इसके अलावा अगर आपको हमारे किसी भी वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए और वहाँ पे आपको सारे वीडियोस की पीडीएफ एक साथ एक ही जगह पे अवेलेबल मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।